स्वागत है आपका Dastak media पर। अगर आप बाबा नीम करोली के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह हैं। हम आपको बाबा नीम करोली से संबंधित जानकारी वीडियो, ऑडियो, वेबसाइट और पुस्तकों के माध्यम से उपलब्ध कराते हैं।
मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल Dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुना रहा हूं बाबा नीम करोरी की अद्भुत गाथाएं। अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में आज आपको लिए चलते हैं kainchi dham. और kainchi dham में महाराज जी के एक भक्त रामगढ़ निवासी नैनीताल, रामनगर नैनीताल, किशन लाल शाह हैं। वो आते हैं, प्रणाम करते हैं, प्रसाद लेते हैं, कैंची आश्रम की व्यवस्थाओं में हाथ बटाते हैं। अध्यापक हैं, अध्यापक बुद्धिजीवी वर्ग से आता है, सत्यवादी हैं, निर्भीक हैं। ये सब बातें मैं इसलिए बता रहा हूं कि जब व्यक्ति इन गुणों को धारण किए होता है तो उसका कल्याण होता ही होता है। किशनलाल का परिवार बहुत अच्छी तरह से सुख संपन्नता के साथ रह रहा है, काम करते हैं kainchi dham में। और एक साधु हैं, वहीं कहीं रहते हैं, रिटायर्ड एयरफोर्स के अधिकारी हैं और अब साधु बन गए हैं। उनसे वो सत्संग करते हैं। ये सब चीज़ें सामान्य रूप से चल रही थी कि 11 सितंबर 1973 आ गया। आपको पता है ना, ये तिथि भूलते नहीं हैं हम लोग, क्योंकि महाराज जी इसी दिन अपनी मानव देह लीला को समाप्त किए हुए थे। जब ये घटना किशनलाल शाह के साथ शेयर हुई, जब उन्हें पता चला तो बहुत दुखी हुए। बेमन अपने आप को संसारिक क्रियाओं में लगाते रहे। सिद्धि माँ के संपर्क को उनने फिर और बढ़ाया और काम करते रहे। वृंदावन आश्रम में, kainchi dham में, कभी लखनऊ में, जहाँ कहीं महाराज जी का काम है, हनुमानगढ़ी में, भूमियाधार में कोई काम अगर उन्हें मिलता है, बताया जाता, सौंपा जाता है तो वो करते। इस तरह से वो सिद्धि माँ के भी बहुत प्यारे हो गए। धीमे से उन्हें ये भान हो गया कि अब कभी-कभी हो जाता ना आदमी को कि अब हम इस दुनिया में रहेंगे नहीं, या अब जाने का समय आ गया है। उन्होंने जैसे ये भान हुआ, स्वस्थ थे, अपनी बेटी मीरा से कहा कि बेटा, हम अगर खत्म हो जाए, हमारी मृत्यु हो जाए, तो हमारी अस्थियों को यमुना जी में जरूर बहाना।
ये बातें जब चल रही थी, थोड़े दिन बाद उनकी तबीयत खराब हुई और वो हल्द्वानी के अस्पताल में भर्ती हुए। ये मार्च का महीना था। मार्च के महीने में होली का अवसर, इस समय वृंदावन में सब भक्त इकट्ठे हुए हैं, सिद्धि माँ भी वहां पर हैं और वहां राग फाग गाए जा रहे हैं। बड़ी अच्छी तरह से मतलब भक्त गाते हैं। तो वृंदावन में ऐसे ही गायन हो रहा है और उसमें एक जो रंग का फाग गाया जा रहा था, तो उसमें एक लाइन थी, मोती बिखर गए रंग महल में चुन रही सखियां सारी। ये लाइन जब सुन रही थी सिद्धि माता, तो सिद्धि माता ने कहा, किसन सारे मोती बिखर गए। ये बात वहां भक्तों ने सुनी, पूछा सिद्धि मां से, सिद्धि मां ने कहा कोई बात नहीं, निकल गया मुंह से, कोई बात नहीं। और पता चला कि इधर हल्द्वानी में किशन हमसे विदा ले गए। देखिए, मां वृंदावन में है, किशन हल्द्वानी में है, वहां बहुत खुशनुमा माहौल है, यहां एक भक्त के जाने की तैयारी है और सिद्धि मां वहां बैठे बैठे कह रही हैं कि किशन सारे मोती बिखर गए। होता है ना, मां का स्वरूप जिन लोगों ने कात्यायनी के रूप में स्वीकार किया उन सब का कल्याण हो गया। क्योंकि महाराज जी के जाने के बाद बहुत लंबे समय तक मां ने ही सारा कारभार संभाला। और यूं कहें कि सच्चे रूप में उन, उन्होंने प्रतिनिधित्व करते हुए महाराज जी का रोल निभाया वहां पर। क्योंकि जो आध्यात्मिक रास्ता चाहिए था, आध्यात्मिक विकास चाहिए था, वो बस सिद्धि माँ के द्वारा ही वहां पर दिया गया। तो उन्हें ऐसा ज्ञान था। मित्रों, सिद्धि माँ हो, महाराज जी हो, या जो भी इष्ट होता है वो अपने का ध्यान रखता है। वातावरण चाहे कुछ भी हो, होली थी, वहाँ विदाई की, उन्हें कोई मोबाइल नहीं था, कोई फ़ोन नहीं था, कुछ नहीं था, लेकिन उन्हें कह दिया किशन सारे मोती बिखर गए, है ना। चलिए, ऐसी कृपा सब पर रहे और ऐसी मुक्ति भी सबको मिले। चल पड़े, राम राम।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो।